नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एडवांस ऑप्शन के allow editing directly in cell के बारे में। ठीक है, तो ये ऑप्शन क्या है, नहीं है, किस तरह से काम करता है, पूरा डिटेल में देखेंगे, जो कि एक excel ऑप्शन का एक पार्ट्स है। ठीक है, तो अगर मैं इस ऑप्शन के बारे में बताऊं तो अगर allow editing directly in cell वो क्या है, जैसे कि यहाँ पे एक सेल दिया हुआ, इस सेल में मुझे कुछ एडिट करना है। ठीक है, मुझे यहाँ पे जो है कुछ और भी ऐड करना है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे डबल क्लिक करने के बाद जो है आप इसमें एडिट कर सकते हो। ठीक है, कुछ ऐड करना हो या निकालना हो आप यहाँ पे कर सकते हो, या यहाँ पे भी आप डबल क्लिक करने के बाद जो है देखिए ऑटोमेटिक जो कर्सर यहाँ आ गया है, आने के बाद जो है आप एडिट कर सकते हो। लेकिन यहीं पे अगर आपका ये अलाउ किया हुआ है तो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। यहीं पे क्या होगा, अगर मान लीजिए आप excel ऑप्शन में जाके, excel ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे एडवांस ऑप्शन है और एडवांस ऑप्शन में देखिए यहाँ पे क्या है, allow editing directly in cell, ये क्या है, एक्टिव है। अभी मैं इस सेल को डीएक्टिव कर दे रहा हूँ। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ओके कर दिया। ओके करने के बाद जो अभी क्या है, डीएक्टिव हो गया, गया है और इसको ओके कर दूं। अभी देखिए इस कंडीशन में यहाँ पे आप जैसे डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है। आप इसको सेल को एडिट नहीं कर सकते हो। अगर इसको एडिट करना है तो आप क्या करोगे, इस सेल में एडिट ना करके यहाँ से आपको यहाँ पे जाना है, फार्मूला सेक्शन में है यहाँ पे फार्मूला बार, तो आपको एडिट करना है कुछ भी तो आपको यहाँ फार्मूला बार पे ही क्लिक करके आप एडिट कर सकते हो। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे एडिट कर सकते हो। और इसी में भी देखिए कुछ भी एडिट करना, आप डबल क्लिक कर रहे हैं लेकिन यहाँ से कुछ भी आपको एंट्री का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो इसमें भी आप एडिट करोगे तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, यहाँ पे ही जाना पड़ेगा। ठीक है, इसमें ही जाके आप कुछ ऐड कर सकते हो या रिमूव डिलीट कर सकते हो। ठीक है, जैसे यहाँ पे अभी देखिए नहीं हो रहा, यहीं पे इस ऑप्शन को मैं excel बार में जाने के बाद क्या कर रहा हूँ, एडवांस ऑप्शन में यहाँ पे allow editing directly in cell. ठीक है, अगर मैं इसको एक्टिव कर दूं, ठीक है, एक्टिव कर दूं, एक्टिव करने के बाद क्या किया, इसको ओके कर देता हूँ। एक्टिव हो गया, एक्टिव करने के बाद इसको ओके कर दे रहा हूँ। अभी देखिए यहाँ पे अगर डबल क्लिक करोगे देखिए ऑटोमेटिक जो है कर्सर आपको कहाँ आ गया, यहाँ पे आ गया। आप सेल में ही एडिट कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, इसको डिलीट करना चाहते हैं डिलीट कर सकते हो, सभी कुछ कर सकते हो। ठीक है, इसमें भी देखिए ऑटोमेटिक एडिट आ रहा है, एडिट ऑप्शन आप एडिट कर सकते हैं डायरेक्टली यहाँ पे डबल क्लिक करके। ठीक है, यहाँ पे अभी क्या है, यहाँ पे भी एडिट कर सकते हो, यहाँ पे जाने के बाद आप फार्मूला बार में भी एडिट कर सकते हो। दोनों ऑप्शन आपके लिए ओपन है। क्यों? क्योंकि आपका जो allow editing directly in cell जो है ये ऑप्शन आपने क्या है, एक्टिव किया हुआ है। ठीक है, तो मैं अभी क्या किया हुआ है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एडिट करने के लिए आपके जो पास जो ऑप्शन है excel ऑप्शन में ये जो है एडवांस सेटिंग में जाने के बाद allow editing directly in cell, जो कि यहाँ से एक्टिव है। अगर यहाँ पे डीएक्टिव मैं कर दे रहा हूँ फिर से और इसको ओके कर दे रहा हूँ, अभी देखिए आप यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं आएगा। अगर इसको एडिट करना है तो आप कहाँ जाएंगे, आपको फार्मूला बार में ही जाके एडिट करना पड़ेगा। ठीक है, तो मुझे जो है रेगुलरली क्या चाहिए, ये ऑप्शन मुझे चाहिए एडवांस का। एडवांस में allow editing in directly in cell, इसको एक्टिव रखेंगे और इसको ओके करेंगे, जो कि हमारे लिए इसको एडिट करने के लिए मोड में छोड़ता है। ठीक है, तो आपको समझ में आया होगा कि allow editing directly in cell किस तरह से यूज करते हैं एक्सेल में। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही, और कुछ डाउट हो तो आप मुझे नए कमेंट्स में लिखिए। ठीक है, तब तो मिलते हैं कुछ न्यू वीडियो न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।